bahula chauth कब है 2024। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। बहुला चौथ bahula chaturthi कब है 2024। भादो महीने के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को बहुला चतुर्थी व बहुला चौथ के नाम से जाना जाता है। इस दिन भगवान श्री गणेश के निम्नतम व्रत किया जाता है। वर्ष की प्रमुख चार चतुर्थी में से एक ये भी है। वर्ष की प्रमुख चार चतुर्थियों में से एक ये भी है। इस दिन व्रत रखकर माताएं अपने पुत्र की रक्षा हेतु कामना करती हैं। बहुला चतुर्थी के दिन गेहूं व चावल से निर्मित वस्तुएं भोजन में ग्रहण करना वर्जित है। गाय तथा शेर की मिट्टी की प्रतिमा बनाकर पूजन करने का विधान प्रचलित। शास्त्रों के अनुसार इस दिन चंद्रमा के उदय होने तक बहुला चतुर्थी का व्रत करने का बहुत ही महत्व है। बहुला व्रत विधि। इस दिन सुबह जल्दी उठकर नित्य कर्मों से निर्वृत्त होने के पश्चात स्नान आदि के बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करना चाहिए। व्रती को पूरा दिन निराहार रहना होता है। संध्या समय में गौ माता तथा उसके बछड़े की पूजा की जाती है। भोजन में कई तरह के पकवान बनाए जाते हैं। जिन खाद्य पदार्थों को बनाया जाता है उन्हीं का संध्या समय में गाय माता को भोग लगाया जाता है। भारत के कुछ भागों में जौ तथा सत्तू का भी भोग लगाया जाता है। बाद में इसी भोग लगे भोजन को स्त्रियां ग्रहण करती हैं। इस दिन गाय तथा सिंह की मिट्टी की मूर्ति का पूजा पूजन भी किया जाता है। संध्या के समय पूरे विधि विधान से प्रथम पूजनीय भगवान गणेश की पूजा की जाती है। रात्रि में चंद्रमा चंद्रमा के उदय होने पर उन्हें अर्घ दिया जाता है। कई स्थानों पर शंख में दूध, सुपारी, गंध तथा अक्षत चावल से भगवान श्री गणेश और चतुर्थी तिथि को भी अर्घ दिया जाता है। इस प्रकार इस संकष्टी चतुर्थी का पालन जो भी व्यक्ति करता है उसकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। व्यक्ति को मानसिक तथा शारीरिक कष्टों से छुटकारा मिलता है। जो व्यक्ति संतान के लिए व्रत नहीं रखते हैं उन्हें संकट, विघ्न तथा सभी प्रकार की बाधाएं दूर करने के लिए इस व्रत को अवश्य करना चाहिए। bahula chaturthi vrat 2024 गुरुवार 22 अगस्त 2024। चतुर्थी तिथि प्रारंभ 22 अगस्त 2024 दोपहर एक बजकर चालीस मिनट से चतुर्थी तिथि समाप्त 23 अगस्त 2024 को प्रातः दस बजकर चालीस मिनट पर। तो बहुला चतुर्थी 22 अगस्त को रखा जाएगा। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये बहुला चतुर्थी व्रत वीडियो, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.